दर्शकों नमस्कार। आज हमारी चर्चा का विषय है DVIGHAT SAMIKARAN और उसके हल। DVIGHAT SAMIKARAN और उसे हल करना सीखने से पहले आइए देखें यह हमारे प्रश्नों को हल करने में किस तरह से हमारी सहायता करता है। हमें मैदान के मध्य एक आयताकार क्यारी बनानी है जिसका क्षेत्रफल 24 वर्ग मीटर होना चाहिए, परंतु साथ ही एक शर्त यह भी है कि उसकी लंबाई चौड़ाई से 5 मीटर अधिक होनी चाहिए। हम जानते हैं आयताकार क्यारी का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणा चौड़ाई। 24 के गुणनखंड हमारे पास हैं 24 और 1। 24 और 1 रखने पर क्षेत्रफल तो 24 वर्ग मीटर है, परंतु लंबाई और चौड़ाई का अंतर 23 है, 5 नहीं। 24 के दूसरे गुणनखंड हमारे पास हैं 12 और 2। क्षेत्रफल तो इस बार भी 24 वर्ग मीटर है, परंतु लंबाई चौड़ाई से 10 मीटर अधिक है, 5 नहीं। तीसरे गुणनखंड हमारे पास आते हैं 8 और 3। क्षेत्रफल हमारे पास फिर 24 वर्ग मीटर है और इस बार लंबाई चौड़ाई से 5 मीटर अधिक है, यानी हमारा प्रश्न हल हो जाता है। हम लंबाई को 8 मीटर और चौड़ाई को 3 मीटर रख सकते हैं। परंतु क्या बार-बार करके देखना और हल पर पहुंचना एक व्यवहारिक और आसान विधि है? कदाचित नहीं। इसलिए क्यों ना एक ऐसी विधि सीखें जिससे हम एक बार कोशिश करके ही इस तरह के प्रश्नों को हल कर लें। इस विधि में हम इस प्रश्न को एक DVIGHAT SAMIKARAN के रूप में लिखते हैं और फिर उसे हल करते हैं। DVIGHAT SAMIKARAN को हल करना सीखने से पहले हमारे लिए यह जानना आवश्यक है कि एक द्विघात बहुपद क्या होता है। आइए एक बहुपद पर विचार करें। ये बहुपद है दो एक्स की घात दो जमा तीन एक्स घटा चार। इस बहुपद में x की अधिकतम घात है दो, x की घात दो का गुणांक है दो, x का गुणांक है तीन और स्थिरांक है घटा चार। एक अन्य बहुपद पर विचार करें। यह बहुपद है x की घात दो घटा वर्गमूल दो एक्स। इस बहुपद में x की अधिकतम घात है दो, x की घात दो का गुणांक है एक, X का गुणांक है घटा वर्गमूल दो। इसमें कोई स्थिरांक नहीं है, इसका अर्थ है स्थिरांक शून्य है। एक अन्य बहुपद को देखिए। इस बहुपद में वर्गमूल तीन एक्स की घात दो घटा चार, x की अधिकतम घात है दो, x की घात दो का गुणांक है वर्गमूल तीन, x का गुणांक है शून्य। X का गुणांक शून्य है, जिसका प्रभाव आप सीधे द्विघात बहुपद में देख सकते हैं, जहां x का कोई पद नहीं है। ये जो बहुपद हमने अब तक देखे हैं, इन तीन बहुपद के उदाहरणों में प्रत्येक बहुपद में x की अधिकतम घात दो है, प्रत्येक में x का गुणांक शून्य नहीं है। आइए एक अन्य बहुपद देखें। इस बहुपद यह बहुपद है पाँच एक्स जमा चार। इस बहुपद में x की घात दो का कोई पद नहीं है, परंतु क्या हम इसे इस तरह से भी लिख सकते हैं? शून्य एक्स की घात दो जमा पाँच एक्स जमा चार। यह बहुपद एक द्विघात बहुपद नहीं है, क्योंकि इसमें x की घात दो का गुणांक शून्य है। व्यापक रूप में एक द्विघात बहुपद है a x की घात दो जमा बी एक्स जमा सी। इस द्विघात व्यापक द्विघात बहुपद में x की घात दो का गुणांक a शून्य नहीं है तथा a, b और c वास्तविक संख्याएं हैं। इस द्विघात बहुपद को हम px से भी निरूपित करते हैं। आइए एक द्विघात बहुपद में x का कोई मान रखकर देखते हैं। जैसे द्विघात बहुपद है px बराबर x की घात दो जमा तीन एक्स घटा अठारह। इसमें हम x का मान दो रखकर देखते हैं। X का मान दो रखने पर हमें प्राप्त हुआ दो की घात दो जमा तीन गुणा दो घटा अठारह। दो की घात दो चार जमा तीन गुणा दो छः अर्थात चार जमा छः दस और दस घटा अठारह अर्थात बहुपद का मान निकला घटा आठ। इस प्रकार हम पाते हैं कि x के प्रत्येक मान के लिए बहुपद का एक मान होता है। आइए इसी बहुपद x की घात दो जमा तीन एक्स घटा अठारह में x का एक अन्य मान रखकर देखते हैं। जैसे हमने x का मान रखा तीन। X का मान तीन रखने पर हमें प्राप्त हुआ तीन की घात दो जमा तीन गुणा तीन घटा अठारह। तीन की घात दो नौ जमा तीन गुणा तीन नौ घटा अठारह, नौ जमा नौ अठारह, अठारह घटा अठारह अर्थात बहुपद का मान हमें प्राप्त हुआ शून्य। X का यह मान जो बहुपद के मान को शून्य बनाता है हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। X के इस मान को, जिसने बहुपद के इस मान को शून्य बना दिया, हम बहुपद का शून्यक कहते हैं। आइए इसी बहुपद में हम x का एक और मान रखकर देखें। जैसे हमने x का मान रखा घटा छः, बहुपद में x का मान घटा छः रखने पर हमें प्राप्त होता है घटा छः की घात दो जमा तीन गुणा घटा छः घटा अठारह, घटा छः की घात दो अर्थात छत्तीस जमा तीन गुणा घटा छः घटा अठारह और घटा अठारह अर्थात छत्तीस घटा छत्तीस। अरे ये तो फिर शून्य हो गया। क्या इसका अर्थ है कि एक द्विघात बहुपद के दो शून्यक? हाँ, यह मान भी इसका शून्यक है। द्विघात बहुपद ए एक्स की घात दो जमा बी एक्स जमा सी में x का कोई मान जैसे अल्फा रखने पर यदि बहुपद का मान शून्य हो तो अल्फा को द्विघात बहुपद का शून्यक कहते हैं। ध्यान रखिए, अल्फा एक वास्तविक संख्या है। अभी हमने देखा बहुपद x की घात दो जमा तीन एक्स घटा अठारह के लिए x के दो ऐसे मान थे तीन और घटा छः, जिनके लिए बहुपद का मान शून्य था। अर्थात तीन और घटा छः बहुपद x की घात दो घटा तीन एक्स घटा अठारह के शून्यक हैं। परंतु क्या आप कोई और शून्यक पता कर सकते हैं? नहीं, क्योंकि एक द्विघात बहुपद के अधिकतम दो ही शून्यक संभव हैं। इसका कारण है कि एक बहुपद के अधिकतम उतने ही शून्यक संभव होते हैं जितनी उसकी अधिकतम घात होती है, और क्योंकि द्विघात बहुपद में x की अधिकतम घात दो है, अतः उसके दो ही शून्यक संभव हैं। आइए एक अन्य द्विघात बहुपद पर विचार करें। X की घात दो घटा दो एक्स जमा एक। आइए इस बहुपद में x का मान एक रखते हैं। X का मान एक रखने पर एक की घात दो घटा दो गुणा एक जमा एक, एक जमा एक दो दो माइनस दो घटा दो रखने पर बहुपद का मान शून्य है, जिसका अर्थ हुआ कि x बराबर एक बहुपद का शून्यक है। क्या आप x के मान एक के अतिरिक्त और कोई मान पता कर सकते हैं जो इस बहुपद के मान को शून्य बना दे? नहीं, इस बहुपद का केवल एक ही वास्तविक शून्यक हम प्राप्त कर सकते हैं। आइए एक अन्य द्विघात बहुपद x की घात दो जमा दो के शून्य ज्ञात करने का प्रयास करते हैं। X की घात दो जमा दो को शून्य बनाने के लिए हमें x का एक ऐसा मान चाहिए जो x की घात दो जमा दो को शून्य बना दे। X की घात दो जमा दो को शून्य बनाने के लिए हमें चाहिए कि x की घात दो का मान घटा दो हो। क्या x का ऐसा कोई वास्तविक मान संभव है जिसका वर्ग ऋणात्मक हो? ऐसा कदापि नहीं हो सकता कि किसी वास्तविक संख्या का वर्ग ऋणात्मक हो। क्या इसका अर्थ ये हुआ कि x की घात दो जमा दो का कोई वास्तविक शून्यक नहीं होगा? हाँ, ऐसा भी संभव है कि इसका कोई वास्तविक शून्यक ना हो। अतः हम इस निष्कर्ष पर पहुँचते हैं कि एक द्विघात बहुपद के अधिकतम दो ही शून्यक होते हैं या उसका एक ही शून्यक होता है, या ऐसा भी हो सकता है कि उसका एक भी वास्तविक शून्यक ना हो। अब एक महत्वपूर्ण प्रश्न उठता है कि हम एक द्विघात बहुपद के शून्यक कैसे ज्ञात करें। आइए दो रैखिक बहुपदों की गुणनफल करके देखते हैं। तीन एक्स जमा दो और x जमा पाँच का गुणनफल करते हैं। तीन एक्स जमा दो और x जमा पाँच का गुणनफल करने पर हमें प्राप्त होता है तीन एक्स की घात दो जमा दो एक्स जमा पंद्रह एक्स जमा दस, अर्थात हमें प्राप्त होता है तीन एक्स की घात दो जमा सत्रह एक्स जमा दस। आइए अब हम इसकी उल्टी प्रक्रिया करें, अर्थात हम तीन एक्स की घात दो जमा सत्रह एक्स जमा दस के गुणनखंड करते हैं। तीन एक्स की घात दो जमा सत्रह एक्स जमा दस के गुणनखंड करने के लिए हम सत्रह एक्स को दो सत्रह को ऐसे दो गुणनखंडों में तोड़ते हैं जिनका गुणनफल दस और तीन के गुणनफल के बराबर हो, अर्थात ये हमें प्राप्त होता है तीन एक्स की घात दो जमा पंद्रह एक्स जमा दो एक्स जमा दस। अब हम देख रहे हैं प्रथम दो पदों में तीन एक्स उभयनिष्ठ है। तीन एक्स को उभयनिष्ठ लेने पर हमें प्राप्त होता है तीन एक्स कोष्ठक में एक्स जमा पाँच।
अगले दो पदों 2x और 10 में हम देख रहे हैं दो उभयनिष्ठ है। दो को उभयनिष्ठ लेने पर हमें कोष्ठक में मिलता है x जमा पाँच, अर्थात हमें तीन एक्स की घात दो जमा सत्रह एक्स जमा दस के दो रैखिक गुणनखंड प्राप्त होते हैं, x जमा पाँच और तीन एक्स जमा दो। दो रैखिक बहुपदों का गुणनफल एक द्विघात बहुपद है और एक द्विघात बहुपद के गुणनखंड दो रैखिक बहुपद हैं। रैखिक बहुपदों का शून्यक निकालना हम जानते हैं, तो हम कर सकते हैं कि हम एक DVIGHAT बहुपद को गुणनखंड कर दो रैखिक बहुपदों में परिवर्तित करें और फिर हम उनके शून्यक ज्ञात कर लें। आइए कोशिश करते हैं। रैखिक बहुपद तीन एक्स जमा दो को समीकरण के रूप में लिखने पर हमें प्राप्त हुआ तीन एक्स जमा दो बराबर शून्य। इस समीकरण को हल करने पर x का मान हमें प्राप्त होता है घटा दो बटे तीन। आइए x के इस मान को बहुपद तीन एक्स जमा दो में रख कर देखते हैं। X का मान घटा दो बटे तीन रखने पर हमें प्राप्त होता है शून्य। अतः निष्कर्ष निकला कि समीकरण को हल करने से प्राप्त अज्ञात राशि का मान उस बहुपद का शून्यक होता है। तो आइए पहले हम DVIGHAT बहुपद को DVIGHAT SAMIKARAN में परिवर्तित करें और फिर उसे हल कर हम उस DVIGHAT बहुपद के शून्य ज्ञात करें। परंतु इससे पहले हम ये तो जानें कि एक DVIGHAT SAMIKARAN क्या होती है, उसके मूल अर्थात उसके हल क्या होते हैं। यदि px एक DVIGHAT बहुपद है तब px बराबर शून्य या ax की घात दो जमा bx जमा c बराबर शून्य को DVIGHAT SAMIKARAN कहते हैं, जहां ध्यान रहे x की घात दो का गुणांक अर्थात a शून्य नहीं है। इसी प्रकार यदि अल्फा बीटा DVIGHAT बहुपद ax की घात दो जमा bx जमा c के शून्यक हों तो अल्फा बीटा को DVIGHAT SAMIKARAN ax की घात दो जमा bx जमा c के मूल कहते हैं। DVIGHAT SAMIKARAN को हल करने के लिए हम उसमें निहित DVIGHAT बहुपद के गुणनखंड करेंगे तथा गुणनखंडों से प्राप्त रैखिक बहुपदों के शून्यक ज्ञात कर हम DVIGHAT SAMIKARAN के हल ज्ञात करेंगे।
X की घात दो घटा तीन एक्स घटा दस बराबर शून्य को हल करने के लिए हम x की घात दो घटा तीन एक्स घटा दस के गुणनखंड करेंगे। इस प्रकार के द्विघात बहुपदों का गुणनखंड आप पहले भी कर चुके हैं। इसके लिए हमें घटा तीन को ऐसे दो भागों में तोड़ना होगा जिनका योगफल तो घटा तीन ही हो, परंतु उनका गुणनफल घटा दस हो। घटा तीन के ऐसे दो भाग हमें प्राप्त होते हैं, माइन घटा पाँच और जमा दो। अर्थात हम घटा तीन एक्स को घटा पाँच एक्स जमा दो एक्स के रूप में लिखते हैं। अब हम देख रहे हैं प्रथम दो पदों में x उभयनिष्ठ है। इन पदों में से x को उभयनिष्ठ लेने पर हमें कोष्ठक में प्राप्त होता है x घटा पाँच। अगले दो पदों में हम देख रहे हैं दो उभयनिष्ठ है और दो को उभयनिष्ठ लेने पर हमें कोष्ठक में प्राप्त होता है x घटा पाँच। अब इन दो पदों में हम स्पष्टतः देख रहे हैं कि x घटा पाँच उभयनिष्ठ है। X घटा पाँच को उभयनिष्ठ लेने पर हमें कोष्ठक में प्राप्त होता है x और जमा दो। अर्थात हम x की घात दो घटा तीन एक्स घटा दस को x घटा पाँच और x जमा दो के गुणनफल के रूप में लिख सकते हैं। अब इन दो रैखिक बहुपदों x घटा पाँच और x जमा दो का गुणनफल शून्य होने के लिए आवश्यक है कि या तो x घटा पाँच का मान शून्य हो या x जमा दो का मान शून्य हो या इन दोनों का मान शून्य हो। X घटा पाँच अगर शून्य है तो x का मान हमें प्राप्त होता है पाँच। अगर x जमा दो शून्य है तो हमें x का मान प्राप्त होता है घटा दो। X के इन मानों को हम DVIGHAT SAMIKARAN के मूल कहते हैं या सामान्य भाषा में हम इन्हें DVIGHAT SAMIKARAN का हल भी कहते हैं। आइए इसी विधि, जिसे हम DVIGHAT SAMIKARAN हल करने की गुणनखंड विधि कहते हैं, से कुछ अन्य DVIGHAT समीकरणों को हल करने की कोशिश करते हैं। जैसे द्विपद दो एक्स की घात दो घटा नौ एक्स जमा दस के गुणनखंड करने के लिए हमारे लिए यह आवश्यक है कि हम घटा नौ एक्स को ऐसे दो भागों में तोड़ें जिनका योगफल तो घटा नौ ही हो, परंतु उनका गुणनफल बीस हो। घटा नौ के ऐसे दो भाग हमें प्राप्त होते हैं घटा पाँच और घटा चार, अर्थात हम घटा नौ एक्स को घटा चार एक्स घटा पाँच एक्स के रूप में तोड़कर लिख सकते हैं। अब हम देख रहे हैं प्रथम दो पदों में दो एक्स उभयनिष्ठ है। दो एक्स को उभयनिष्ठ लेने पर कोष्ठक में हमें प्राप्त होता है x घटा दो। अगले दो पदों में अर्थात घटा पाँच एक्स जमा दस में घटा पाँच को उभयनिष्ठ लेने पर हमें कोष्ठक में प्राप्त होता है x घटा दो। और बहुत अधिक स्पष्ट है कि इन दोनों पदों में कोष्ठक में x घटा दो उभयनिष्ठ है। X घटा दो को उभयनिष्ठ लेने पर हमें इस द्विघात बहुपद के गुणनखंड प्राप्त होते हैं दो एक्स घटा पाँच और x घटा दो, अर्थात दो एक्स की घात दो घटा नौ एक्स जमा दस को हम दो एक्स घटा पाँच और x घटा दो के गुणनफल के रूप में लिख सकते हैं। दो एक्स घटा पाँच और x घटा दो का गुणनफल शून्य होने के लिए आवश्यक है कि या तो दो एक्स घटा पाँच का मान शून्य हो या x घटा दो का मान शून्य हो। दो एक्स घटा पाँच बराबर शून्य होने पर हमें x का मान प्राप्त होता है पाँच बटे दो, और अगर x घटा दो बराबर शून्य है तब x का मान प्राप्त होता है दो। अर्थात समीकरण दो एक्स की घात दो घटा नौ एक्स जमा दस बराबर शून्य के मूल हैं x बराबर पाँच बटे दो या x बराबर दो। अरे इस समीकरण में तो स्थिरांक ही नहीं है और समीकरण भी DVIGHAT SAMIKARAN है, इसको कैसे हल करें? परंतु इसे हल करना तो और भी आसान है, क्योंकि हमें तो फिर वही यानी इस द्विघात बहुपद के गुणनखंड ही तो करने हैं। और हम देख रहे हैं कि इन दोनों में x उभयनिष्ठ है। X को उभयनिष्ठ लेने पर हमें दो गुणनफल एकदम प्राप्त हो जाते हैं, x और कोष्ठक में दो एक्स घटा सात। अब इन दोनों का गुणनफल शून्य होने के लिए ये ज़रूरी है कि या तो x का मान शून्य हो या दो एक्स घटा सात का मान शून्य हो। X बराबर शून्य है तो ये शून्य है ही, और अगर दो एक्स घटा सात शून्य है तब हमें x का मान प्राप्त होता है सात बटे दो। अर्थात DVIGHAT SAMIKARAN दो एक्स की घात दो घटा सात एक्स बराबर शून्य के दो मूल प्राप्त होते हैं x बराबर शून्य और x बराबर सात बटे दो। और इस DVIGHAT SAMIKARAN में तो x का गुणांक ही वर्गमूल में आ गया है, परंतु इसमें घबराने जैसी कोई बात नहीं है, क्योंकि हमारी प्रक्रिया इस DVIGHAT SAMIKARAN के लिए भी वही है, अर्थात हमें इसके भी गुणनखंड करने हैं। परंतु हमें पाँच वर्गमूल तीन को ऐसे दो भागों में तोड़ना होगा जिनका गुणनफल छः गुणा दो अर्थात बारह हो और उनका योगफल पाँच वर्गमूल तीन हो। जरा सोचिए, यह थोड़ा सा मुश्किल तो है पर आप कर सकते हैं। पाँच वर्गमूल तीन के ऐसे दो भाग हैं, चार वर्गमूल तीन और वर्गमूल तीन। देखिए, हम चार वर्गमूल तीन और वर्गमूल तीन को जोड़ें तो हमें प्राप्त होता है पाँच वर्गमूल तीन, और अगर हम इन दोनों की गुणा करें तो वर्गमूल तीन वर्गमूल तीन की गुणा तीन और तीन गुणा चार बराबर बारह, अर्थात चार वर्गमूल तीन और वर्गमूल तीन ऐसे दो संख्याएँ हैं जिनका योगफल पाँच वर्गमूल तीन है और गुणनफल बारह। अब हम देख रहे हैं प्रथम दो पदों में दो एक्स उभयनिष्ठ है। दो एक्स को उभयनिष्ठ लेने पर कोष्ठक में हमें प्राप्त होता है x जमा दो वर्गमूल तीन, और अंतिम दो पदों में क्या उभयनिष्ठ है ये देखने के लिए आपको अवश्य थोड़ा सा सोचना पड़ रहा है। वर्गमूल तीन को अगर हम उभयनिष्ठ लें तो यहाँ पर हमें x प्राप्त होता है। इस पद से वर्गमूल तीन को उभयनिष्ठ लेने का क्या अर्थ है? अर्थात हमें इस संख्या को प्राप्त करने के लिए छः को वर्गमूल तीन से भाग देना होगा। छः को वर्गमूल तीन से भाग देने पर हमें मिलेगा दो वर्गमूल तीन। अब इन दोनों पदों में बहुत स्पष्ट है कि कोष्ठक के अंदर की संख्या उभयनिष्ठ है। X जमा दो वर्गमूल तीन को उभयनिष्ठ लेने पर कोष्ठक में हमें प्राप्त होता है दो एक्स जमा वर्गमूल तीन, अर्थात हम दो एक्स की घात दो जमा पाँच वर्गमूल तीन एक्स जमा छः को दो एक्स जमा वर्गमूल तीन और एक्स जमा दो वर्गमूल तीन के गुणनफल के रूप में लिख सकते हैं। अब फिर वही, इन दोनों का गुणनफल शून्य होने के लिए ये ज़रूरी है कि या तो दो एक्स जमा वर्गमूल तीन शून्य हो या एक्स जमा दो वर्गमूल तीन शून्य हो। आइए देखें, दो एक्स जमा वर्गमूल तीन बराबर शून्य रखने पर हमें x का मान प्राप्त होता है घटा वर्गमूल तीन बटे दो।
X जमा दो वर्गमूल तीन को शून्य रखने पर हमें मिलता है x बराबर घटा दो वर्गमूल तीन। अर्थात DVIGHAT SAMIKARAN दो एक्स की घात दो जमा पाँच वर्गमूल तीन एक्स जमा छः बराबर शून्य के दो मूल हमें प्राप्त होते हैं x बराबर घटा वर्गमूल तीन बटे दो और x बराबर घटा दो वर्गमूल तीन। विद्यार्थियों, आज हमने सीखा एक द्विघात बहुपद का व्यापक रूप होता है ए एक्स की घात दो जमा बी एक्स जमा सी, जहाँ x की घात दो का गुणांक a शून्य नहीं है तथा a, b और c वास्तविक संख्याएँ हैं। इसी द्विघात बहुपद को अगर हम शून्य के बराबर रख दें तो ए एक्स की घात दो जमा बी एक्स जमा सी बराबर शून्य एक DVIGHAT SAMIKARAN होती है। इसी द्विघात बहुपद ए एक्स की घात दो जमा बी एक्स जमा सी में अगर x का कोई मान अल्फा रखने पर इस द्विघात बहुपद का मान शून्य हो जाए तो यह मान x बराबर अल्फा इस द्विघात बहुपद का शून्यक होता है। और हमने सीखा कि इस DVIGHAT SAMIKARAN ए एक्स की घात दो जमा बी एक्स जमा सी बराबर शून्य को गुणनखंड विधि से हम कैसे हल करते हैं। इसके लिए हम इसके मध्य पद को दो पदों में तोड़कर उसके गुणनखंड प्राप्त करते हैं और फिर इन रैखिक बहुपदों को रैखिक समीकरण में परिवर्तित कर x के मान ज्ञात करते हैं। X के ये मान ही हमारी DVIGHAT SAMIKARAN के हल या DVIGHAT SAMIKARAN के मूल होते हैं। परंतु क्या प्रत्येक द्विघात बहुपद का गुणनखंड करना इतना आसान होता है? कभी-कभी तो यह बहुत ही मुश्किल हो जाता है। आइए एक द्विघात बहुपद x की घात दो जमा पाँच एक्स जमा पाँच पर विचार करते हैं। X की घात दो जमा पाँच एक्स जमा पाँच के गुणनखंड करने के लिए हमारे लिए आवश्यक है कि हम पाँच को ऐसे दो भागों में तोड़ें जिनका गुणनफल पाँच हो और उनका योगफल भी पाँच हो। पाँच के दो गुणनखंड हमें प्राप्त होते हैं घटा पाँच और घटा एक। ऐसे ही पाँच के दूसरे गुणनखंड प्राप्त होते हैं पाँच और एक।
जमा पाँच और जमा एक। परंतु दोनों ही दशाओं में हम देखते हैं घटा पाँच और घटा एक का योगफल आता है घटा छः और जमा पाँच और जमा एक का योगफल आता है छः। अर्थात हमारे पास पाँच के ऐसे दो वास्तविक भाग हमें प्राप्त नहीं होते जिनका योगफल पाँच हो और उनका गुणनफल भी पाँच हो। अर्थात इन समीकरणों को कैसे हल किया जाएगा? इस प्रकार के DVIGHAT SAMIKARAN को जिसके गुणनखंड करना आसान नहीं होता, बहुत मुश्किल होता है, या कई बार जिसके वास्तविक गुणनखंड हमें प्राप्त नहीं होते, इनको हम एक अन्य विधि से हल करते हैं जिसको हम अपने अगले सत्र में सीखेंगे। अब आप गुणनखंड विधि का प्रयोग कर अपनी पुस्तक के प्रश्नों को हल कर सकते हैं। इसमें आप अपने अध्यापक की सहायता ले सकते हैं तथा अपने प्रश्नों की समस्याओं को लेकर आप हमें लिख सकते हैं।